जय हिंद एवरीवन। एज you know कि ड्यू टू कोविड या फिर ठंडियों के कारण बहुत सारे स्कूल बंद हो रहे हैं। ये न्यूज वीडियो नहीं होने वाली है, ये आपको बहुत कुछ सिखाने वाली वीडियो है, तो एंड तक देखिएगा, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी और बहुत सारी चीज़ें मैं आपको विजुलाइज कराऊंगा आपके एम्स को लेकर, आपके पढ़ाई को लेकर, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। So hello everyone, welcome back to Rankers class 9th and 10th and NTSE channel. This is Kishan Jaiswal. Basically मेरा कहना यही है कि आपके स्कूल बंद हो रहे हैं तो आपको क्या चालू करना है, पढ़ाई चालू करनी है या पढ़ाई बंद करनी है? ये लाइन तो आपको पढ़ ही रहे होंगे। तो पढ़ाई बेसिकली आपको चालू करनी है। होता क्या है, जब भी हमारे सामने हमारी छुट्टियां आती हैं तो हमारा पहला मन कहता है कि अब मैं खूब एंजॉय करूंगा। बिल्कुल आपको एंजॉय करना चाहिए, मैं कभी भी आपको एंजॉय करने से रोकता नहीं हूं। मैं बस आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि आपको अपना गोल क्लियर होना चाहिए कि आपको लाइफ में करना क्या है, फ्यूचर में क्या करना है, क्योंकि बहुत दिक्कत तब आती है जब हम एकदम एंड में जाकर चीजों को एनालाइज करते हैं और फिर समझ में आता है कि यार हमने पूरा अपना समय वेस्ट कर दिया। ये वीडियो क्लास 8th, 9th और 10th तीनों बच्चों को बहुत यूजफुल करेंगी, मतलब बहुत यूजफुल होंगी उनके लिए। तो हर चीज को मेरी बात समझिएगा। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूंगा कि अगर आप क्लास 8th या 9th के हैं तो आप हमारा एक टेलीग्राम चैनल है Rankers NTSE 2023, ये टेलीग्राम ऐप पर जाइएगा, सर्च करिएगा, ये चैनल है, यहाँ पर आपको कोई फालतू चीजें नहीं मिलेंगी। पढ़ाई से रिलेटेड, competitive Exam से रिलेटेड, बोर्ड से रिलेटेड जो भी मटेरियल, कंटेंट, हम एक दूसरे से बातचीत, ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पे करते हैं। ये 8th और 9th में अगर आप पढ़ रहे हैं करेंटली तो आप जाकर इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, और अगर आप 10th में हैं तो आप Rankers NTSE डायरेक्टली सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। अब आते हैं सीधे मुद्दे पर। मुद्दे के बाद लास्ट में आपको एक इंपॉर्टेंट बात भी बताऊंगा जहां पे हम डिस्कशन करने वाले हैं और कब डिस्कशन करने वाले हैं उसकी टाइमिंग बताऊंगा। तो क्लास 8th और 9th के लिए एक छोटी सी अनाउंसमेंट है, सुन के जाइएगा। पहली बात कि जो भी बच्चे क्लास 8th में हैं, 9th में हैं, 10th में हैं, अभी वो धीरे धीरे चीजों को सीख रहे हैं, ठीक है। उन्होंने अभी तक केवल स्कूल में पढ़ाई की है, ड्यू टू कोविड वो ऑनलाइन पढ़ना सीखे हैं, तो अब चीजें ऑनलाइन भी बहुत सारी चीजें अवेलेबल हैं। अलग अलग competitive Exams के बारे में आपको बताया जाता रहता है। मेरे ही चैनल पर हर competitive Exam को अब आगे भी बताया जाएगा। जैसे हम लोगों ने पिछले साल NTSE के बारे में सब कुछ बताने की कोशिश की, हर स्टेट को कवर करने की कोशिश की। स्टेज 1 के बच्चे तैयारी कर रहे हैं मेरे साथ, पूरी तैयारी उन्होंने की है। अब आगे उनका एग्जाम भी होगा, उस, उसमें भी हम लोग साथ में रहेंगे, ताकि उसके बाद स्टेज 2 होगा, उसमें भी हम चीजों को उनको एक्सप्लेन करेंगे। इसके अलावा अब हम अलग अलग competitive Exam जैसे NSTSE हो गया, या फिर इसके अलावा कोई भी ओलंपियाड लेवल के एग्जाम हो गया, उसके बारे में बच्चों को जानकारी देना, बच्चों को कंटेंट अवेलेबल कराना, बच्चों को प्रीवियस ईयर पेपर अवेलेबल कराना, बच्चों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अवेलेबल करना, ये सारी चीजें हम लोग करना शुरू कर दिए हैं।
अब अगर आप एट्थ में हैं, नाइन्थ में हैं, टेंथ में हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको केवल बोर्ड एग्जाम तक फोकस नहीं रहना है, मतलब बोर्ड एग्जाम तक सीमित नहीं रहना है, आपको competitive एग्जाम्स के बारे में भी थोड़ा थोड़ा सोचना शुरू कर देना चाहिए। जिन बच्चों को लगता है कि उन्हें अपना करियर पढ़ाई के फील्ड में बढ़ाना है, उन्हें सोचना जरूर शुरू कर देना चाहिए। अब भैया एट्थ में है, हम क्या करें? देखिए एट्थ में हो, आपके पास एक competitive Exam है एनएमएमएस, ठीक है, एनएमएमएस, इसके बारे में डिटेल वीडियो बहुत जल्दी आ जाएगी। एट्थ में ही हो, एट्थ में एनएसटीएससी आ जाएगा, मान लो इस साल नहीं भर पाए कोई बात नहीं, नाइन्थ में जब तुम एंट्री मारोगे तो उस साल तुम एनएसटीएससी देना, NTSE का प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना। अगर तुम्हें इन फ्यूचर इलेवन ट्वेल्थ में जेई की तैयारी करनी है तो अपना मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग करने लगना, बेस यही है नाइन टेंथ। तो केवल बोर्ड्स तक सीमित मत रखो, बहुत ज्यादा इसमें पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, बस आपको पढ़ने की जरूरत है, बहुत ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत है कंसिस्टेंटली, ठीक है। तो मैं आपसे कहूंगा कि आपको छुट्टियां मिल रही हैं, टाइम मिल रहा है, इसको यूटिलाइज करिएगा। हाँ, अपना मनोरंजन करिएगा, एंटरटेनमेंट करिएगा, कोई दिक्कत नहीं, उसमें कोई रोक नहीं है। आपको मूवीज देखना पसंद है, आपको वेब सीरीज देखना पसंद है, आपको खेलना पसंद है, आपको डांस करना पसंद है, आपको गाना सुनना पसंद है, आपको कंप्यूटर चलाना पसंद है, आपको नई नई चीजों को एक्सप्लोर करना पसंद है, बिल्कुल सब कुछ करिएगा। लेकिन अगर आप इन फ्यूचर किसी भी फील्ड में बढ़ना चाहते हैं, किसी भी, तो आपको एक बेसिक शिक्षा, एक बेसिक कंपटीशन में बैठना, लड़ना, सीखना आना चाहिए। वो आपको एट्थ, नाइन्थ, टेंथ में अगर आप सीखना शुरू कर देते हैं तो बड़े लेवल पर आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी। तो बस मेरा एम यही है कि बच्चों को शुरुआत से चीजों को सिखाता रहूं, ताकि उन्हें पता रहे यार कि उन्हें फ्यूचर में करना है तो वहां पे जाकर उनको डिफिकल्टी फेस ना हो। जो बच्चे इस साल मेरे साथ टेंथ की, टेंथ में NTSE की तैयारी कर रहे हैं, मैं उन बड़े दावे के साथ कह रहा हूं, भले से वो फेल हो जाए, स्टेज वन उनका क्लियर ना हो पाए, लेकिन जब वो इलेवेंथ में एंट्री करेंगे ना, उन्हें चीजें एकदम बिल्कुल क्लियर रहेंगी, उनका गोल क्लियर रहेगा, क्योंकि उन्होंने अपनी गलतियों से चीजें सीखी होंगी कि हाँ मेरी ये गलती थी तैयारी में, अब मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ में वो गलती नहीं करूंगा, और ट्वेल्थ एंड होते होते जेई मुझे क्रैक करना है मैं जेई कर दूंगा, या नीट मुझे क्रैक करना है नीट कर दूंगा, मुझे कॉमर्स के फील्ड में मैं आगे बढ़ रहा हूँ उसमें जो भी competitive Exam आएगा उसको क्रैक करना होगा मैं कर दूंगा। ये चीज आपके अंदर आनी है, और वो चीज तभी आएगी जब एट्थ, नाइन्थ, टेंथ से आप चीजों को सीखना शुरू कर दोगे। तो बेसिकली हमारा एम यही है कि जो भी आपको समय मिल रहा है, जैसे छुट्टियां मिल गई हैं अब आपको, इसको यूटिलाइज करिए, ज्यादा नहीं छह से आठ घंटे अपनी ऑनलाइन स्टडी को लेकर, सेल्फ स्टडी को लेकर छह से आठ घंटे का शेड्यूल बनाइए और उस पर डेडिकेटली वर्क करिए। संडे को आपको थोड़ा आराम चाहिए, मंडे टू सैटरडे वर्क करिए, संडे को थोड़ा दो घंटे कम कर लीजिए, उस दिन एंजॉय ज्यादा कर लीजिए। हफ्ते में एक दिन अपना एंजॉय करिए, हफ्ते में छह दिन अपना खूब मेहनत से पढ़िए, जो टाइम टेबल आप बना रहे हैं जो कंसिस्टेंटली उसको फॉलो करिए। आपके टाइम टेबल में आपका एंटरटेनमेंट भी होना चाहिए, आपकी नींद भी होनी चाहिए, आपका खाना पीना भी होना चाहिए, आपका घूमना भी होना चाहिए, और आपके साथ साथ पढ़ाई भी होनी चाहिए, और इसको आपको प्रतिदिन पूरा करना है। आपको साथ ही साथ गोल्स जरूर बनाने चाहिए कि आपको अगले साल नाइन्थ में कहाँ पहुंचना है, टेंथ में क्या करना है, इलेवेंथ में क्या करना है, ट्वेल्थ में क्या करना है, उसके बाद क्या करना है। एक छोटा छोटा गोल आपको क्लियर रहना चाहिए। उसके बाद मंथ ओरिएंटेड गोल बनाइए कि इस मंथ में हमें कितना काम करना है, इस मंथ में हमें कौन कौन सी चीजें पढ़ के खत्म करनी है, कौन सी चीजों का प्रैक्टिस पेपर देना है। इसी तरह जब मंथ का हो गया गोल क्लियर, वीक का गोल होना चाहिए कि इस वीक में मुझे कितने चैप्टर फिनिश करने हैं। वीक का गोल क्लियर हो गया। अब आपको डेली टास्क जरूर बनाना चाहिए कि हाँ मुझे अगले दिन कौन कौन से काम करने हैं, कब खेलना है, कब पढ़ना है, कब घूमना है, आज मुझे यहाँ पिकनिक पे जाना है। ये सारी चीजें आपको क्लियर, जब आप सिस्टमेटिक चलना सीख जाएंगे ना, शुरुआत में बहुत कष्ट होगा, आपको मजा नहीं आएगा, अगर यार मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने आप को बांध रहा हूँ। लेकिन जब आप एक बार अपने आप को बड़े तरीके से बांध लोगे तो आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो इस चीज को शुरू करिए, धीरे धीरे सीखिए। दिक्कत आएगी तो मैं ऑलवेज अवेलेबल हूँ हर चीज को आपके साथ शेयर करने के लिए, कैसे करते हैं सारी चीजें सिखाऊंगा, ठीक। इसके अलावा हमेशा पढ़ाई अपनी एम ओरिएंटेड करिए कि नहीं मेरे को क्या करना है, मुझे ये चीज क्लियर होनी चाहिए। सीखिए सब कुछ, जो आपको लाइफ में करना है वो थोड़ा थोड़ा आप क्लियर रखिए अपने आप को, ये आपको चीजें हेल्प करती हैं। हाँ, बाद में आपको लगेगा कि नहीं यार मेरा ये एम गड़बड़ हो गया, अभी उस चीज को क्लियरिफाई करिए कि हाँ मुझे क्या करना है, ठीक है। धीरे धीरे अपनी चीजों को बढ़ाइए। बेसिकली इस वीडियो से मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि ये जो छुट्टियां मिल रही हैं इनको आप यूटिलाइज करिए, ठीक है, इनको वेस्ट मत करिए, ये आपको बहुत हेल्प करेंगी। ड्यू टू कोविड आपको हो सकता है छुट्टियां और एक्सटेंड हो, तो छुट्टियों का फायदा जरूर उठाइएगा, इसको नुकसान मत होने दीजिएगा। हाँ, अब वो जो बच्चे एट्थ और नाइन्थ के हैं उनके लिए मैं बस यही कहना चाहता हूं कि आज रात आठ या नौ बजे वो मैं इसी चैनल पर अनाउंस कर दूंगा, या तो एट पी एम पर या तो नाइन पी एम पर आप सभी लोगों से मैं बात करूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर एक वॉइस चैट का ऑप्शन आता है, लाइव वॉइस चैट का, वहां पर मैं आप सभी लोगों को ऐड करूंगा, आप सभी लोगों से चीजें डिस्कस करूंगा। आप बताइएगा कि भैया मैं यहाँ से हूँ, मैंने आपको ऐसे जाना, मैं आप अब ये प्रिपरेशन करना चाहता हूँ, इसके बारे में क्या करूँ, कैसे सब तैयारी शुरू करूँ, ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो जो भी बच्चे एट्थ नाइन्थ के हैं मेक श्योर ज्वाइन करिए। टेंथ के हैं तो आप यहाँ पे ज्वाइन करिए, यहाँ पर भी बीच बीच में voice chat, live voice chat होता रहता है, वो आपके लिए बहुत ज्यादा मजेदार रहता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको एक नई एनर्जी मिली होगी कि हाँ चीज़ों को तो मुझे भी करना चाहिए, मैं भी अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, तो उस टाइम को यूटिलाइज करिए और आगे बढ़िए, ठीक है। अच्छा लगा वीडियो तो जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। कमेंट्स में आपको जो भी चीज़ें पूछनी रहा करें जरूर पूछा करिए, मेरे से जितना होता है मैं सभी बच्चों के जवाब भी देता हूँ। और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत सारी चीज़ें आपको इस चैनल पर मिलेंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ख्याल रखिए, bye bye, take care, love you all and जय हिंद।